चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Namrata bhadauria Indian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने बवासीर के मस्सों से? साथ ही साथ आपके बवासीर के मस्सों में दर्द होता है, चुभन सी होती है, सूजन है, आप बिल्कुल ना घबराएं। अगर आपने ये नुस्खा यूज कर लिया, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इस नुस्खे को अगर आपने यूज कर लिया तो आपके बवासीर के मस्से, चाहे वो बादी हो चाहे वो खूनी हो, कैसे भी मस्से हो, ये नुस्खा आपके मस्सों को सुखा करके झाड़ देगा। तो चलिए चलते वीडियो को, और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ ऑल पर प्रेस कर देना ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, इस नुस्खे को मैंने कैसे तैयार किया है, चलते आगे वीडियो की ओर। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने लिया है ये पत्ते। ये पत्ते मैंने किस चीज़ के लिए है दोस्तों, मैंने ये लिए हैं अंडी के पत्ते। एरंडी के पत्ते आपको कहीं पर भी आराम से मिल जाएगा, रोड के किनारे, पार्क में, कहीं भी बड़े सरल तरीके से मिल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो आप इस टाइप के अंडी के पत्ते ले लीजिए। आप देख सकते हैं ये पत्ता है गीला, क्योंकि मैंने इसको धुला है पानी से। इसको मैंने पानी से दो तीन पानी से साफ़ किया है, क्योंकि इसमें धूल मिट्टी होती है तो अच्छे से साफ़ करना चाहिए। तो यहाँ पे करीबन मैंने तीन पत्ते लिए हैं, मैं आपको अच्छे से दिखा दूँ एक पत्ता। तो ये देखिए दोस्तों, इस टाइप से ये एरंड का पत्ता होता है, और ये पत्ते में anti inflammatory, antioxidant, antibacterial और एंटी फंगल तत्व होते हैं, जो आपके बवासीर के मस्सों को सुखाने में बहुत तेज़ी से काम करेगा, सूजन ख़त्म करने में बहुत तेज़ी से काम करेगा, और उसकी जो जलन है, उसका जो दर्द है, ये सब खींच लेगा, सब ख़त्म कर देगा। तो इस टाइप से आप करीबन तीन पत्ते ले लीजिए। और अब हम एक लेंगे मिक्सी का जार, और जार में हम इसको डाल देंगे इस तरीके से तोड़ तोड़ के। आप चाहें तो चाकू से भी काट सकते हैं। तो इस तरीके से इन तीनों पत्तों को हम तोड़ देंगे, और तोड़ने के बाद में आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे तीनों पत्तों को तोड़ दिया है। अब तोड़ने के बाद में आप क्या करें, इसमें एक बूंद भी पानी ना डालें, पानी आपको बिल्कुल नहीं डालना है, ऐसे ही इसका पेस्ट बनाना है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये इसका पेस्ट बन चुका है। अब आप क्या करें, ये देखिए इस तरीके का आपका पेस्ट बनेगा। ये देखिए बिना पानी के ही ऐसा बनेगा, क्योंकि हमें इसका जो अर्क है वही चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से ये बनकर के तैयार हो गया है। अब इसको हम क्या करेंगे, एक कटोरी लेंगे इस टाइप की, और एक कटोरी में लेकर के हम इसमें रखेंगे छन्नी, और छन्नी की मदद से हम इसका जूस निकाल लेंगे इस तरीके से।
आप पानी बिल्कुल नहीं डालें। और दोस्तों ये नुस्खा इतना अच्छा है, आजमाया हुआ नुस्खा है, आप देखना आपको पहले दिन से ही फ़ायदा मिलेगा। तो आप इस तरीके से स्पून से यानी कि चम्मच से दबा दबा करके इसका जूस निकाल लें। ये देखिए दोस्तों, इस नुस्खे को आप ज़रूर ट्राई करना और ट्राई करके मुझे कमेंट करके बताना आपको फ़ायदा मिला है नहीं मिला है। थोड़ा सा कभी-कभी आप लोग इतना सोच लिया करें कि अगर तीन चार दिन में आराम नहीं मिल रहा है तो दो तीन चार दिन और यूज कर लिया करें। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने जूस निकाल लिया है। दोस्तों अगर आप लोगों को ब्यूटी टिप्स की वीडियो चाहिए तो चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चैनल का नाम है ब्यूटी टिप्स नम्रता, उस चैनल को भी मेरे सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पर भी आपको रोज़ वीडियो मिलेंगी ब्यूटी से रिलेटेड। तो चलिए यहाँ पे मैंने जूस को निकाल लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक पिंच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर आप सभी लोग जानते हैं कि ये एंटीबैक्टीरियल होता है, ये आपके मस्सों को सुखाने में और ज़्यादा तेज़ी से मदद करेगा और साथ ही साथ वहाँ जो बैक्टीरिया हो जाते हैं उन बैक्टीरिया को ये मार देगा, यानी कि ख़त्म कर देगा। जब दोस्तों बैक्टीरिया ख़त्म हो जाएंगे तो ऑटोमेटिक आपके जो मस्से हैं वो सूखने लगेंगे। अब इसमें हम क्या करेंगे, एक चम्मच एरंडी का तेल यानी कि कैस्टर ऑयल इसमें हम डालेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने एक चम्मच कैस्टर ऑयल यानी कि एरंडी का तेल इसमें डाल दिया है। अब हम फिर से इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करना इसलिए ज़रूरी है ताकि ये सामान आपस में अच्छे से मिक्स हो सके। तो ये देखिए इस तरीके से आप इसको मिक्स कर लें। अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे एक चीज़ और, वो है एलोवेरा जेल। आपको एलोवेरा जेल अगर आपको ताज़ा मिल जाए, लीफ मिल जाए, पत्ती मिल जाए तो वो वाला यूज कर लें, अदरवाइज़ आप किसी अच्छी कंपनी का ले लें। मैंने यहाँ पे पतंजलि का लिया है, आप किसी भी अच्छी कंपनी का एलोवेरा जेल ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप इसमें एक चम्मच एलोवेरा जेल डाल दें और जेल अगर आपको कम लगे तो दोबारा से और भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इन सभी सामग्री को अच्छे से मिक्स करें और इस तरीके से आपको इसका मल्हम बनाना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये नुस्खा बनकर के तैयार हो गया है। आपको इसका जो पेस्ट है ये इतना सा ही थिक रखना है, ज़्यादा थिक नहीं, ज़्यादा पतला नहीं। अब आप क्या करें, इसको बना करके एक एयर टाइट डिब्बी में आप रख लें। ये देखिए मैं इस तरीके से इस मल्हम को इस डिब्बी में भर करके रख दे रही हूँ। इस मल्हम को आप करीबन आठ से दस दिन तक फ्रिज में रख सकते हैं आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखिए मल्हम बनकर तैयार हो गया है। अब दोस्तों आप क्या करेंगे, आपको इस तरीके से मल्हम बनाना, ये मल्हम इतना ज़बरदस्त है कि ये बिल्कुल ट्राई किया हुआ नुस्खा है, बस आपको मैं इतना बोल रही हूँ, बस आप इसको ट्राई ज़रूर करना। आप देखना आपको मात्र आठ दिन में ही आपके मस्से सूख करके झड़ जाएंगे और दर्द में तो तुरंत पहली बार आप लगाएंगे तो दर्द में तुरंत राहत मिलेगा, तुरंत आराम मिलेगा दर्द और सूजन में और जलन में। अब दोस्तों आप इस मल्हम को कैसे लगाएंगे बवासीर के मस्सों में, आप एक कॉटन बॉल लीजिए और उसमें इस मल्हम को लीजिए और मस्सों पर लगाइए। बवासीर के मस्सों पर इस मलहम को लगाइए। मलहम को लगाने से पहले आप क्या करें, सबसे पहले बवासीर के मस्सों को सेवलॉन से साफ कर लें, या फिर अगर आप, आपके पास सेवलॉन नहीं है तो आप पानी से भी साफ कर सकते हैं। साफ करके सबसे पहले आप उसको पोंछिएगा किसी कॉटन कपड़े से और उसके बाद में इस मलहम को लगाइएगा। आप दिन भर में तीन से चार बार इस मलहम को लगा लें तो आप देखना आपको पहले दिन से ही फ़ायदा मिलेगा। अगर आप कहीं जॉब करते हैं तो आप इसको रात में सोने से पहले लगाइएगा, रात भर लगा रहने दीजिए, आप खुद देखिएगा आपको तुरंत आराम मिलेगा। पहली बार ही लगाएंगे, आपके खुजली, जलन, सूजन में मैं बोल चुकी हूँ आपको आराम मिलेगा पहली बार में ही। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।